Hello and welcome to RLR Excel network. मैं हूं आपका दोस्त और आज की इस अमेजिंग गूगल WORKSHEET के वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप एक्सेल के अंदर गूगल WORKSHEET के अंदर ज्वाइन फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं। आपने concatenate formula, text join formula ये तो सीखा ही है, लेकिन गूगल WORKSHEET के अंदर एक नया फॉर्मूला है ज्वाइन, कैसे यूज करते हैं चलिए मैं आपको सिखाता हूँ। इससे पहले कि लास्ट वीडियो में आपने स्प्लिट फॉर्मूला सीखा था, जहां पर आप क्या करते थे, अगर किसी एक सेल के अंदर फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों लिखा हुआ है तो आप उसको सेग्रीगेट करके स्प्लिट करके अलग-अलग सेल के अंदर कैसे ले आ सकते थे। वही एग्जाम्पल को यूज करते हुए मैं आपको ज्वाइन फॉर्मूला सिखाऊंगा, जहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपने पहले और दूसरे नाम को यानी कि फर्स्ट और लास्ट नेम को अलग-अलग सेल के अंदर लिखा हुआ है। अब मुझे इसको ज्वाइन करके, मर्ज करके, कॉन्कैटिनेट करके, टेक्स्ट ज्वाइन करके एक सेल के अंदर लाना है, तो कैसे लाऊंगा उसके लिए यहाँ पर टाइप करेंगे is equal to join. Join जैसे ही आप पास करेंगे तो आपसे पूछेगा सबसे पहले डेलीमीटर। डेलीमीटर का मतलब कि जब आप अपने पहले और लास्ट नेम को ज्वाइन करके जब इस सेल के अंदर ले आएंगे तो उनको सेग्रीगेट कैसे करेंगे, यानी कि आ-, क्या आप दिखाना चाहते हैं कि रविंदर स्पेस कनौजिया है, रविंदर हाइफन कनौजिया है, रविंदर स्लैश कनौजिया है, तो वो जो आप डेलीमीटर पास करेंगे ना वो यहाँ पर सबसे पहले देना होगा। तो मैंने यहाँ पर कहा कि डेलीमीटर जो होगा वो मेरा होगा, आ, मैं मान लेता हूँ हाइफन देना चाहता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आप स्पेस भी दे सकते हैं या कोई भी पैरामीटर आप पास कर सकते हैं। मैं यहाँ पर हाइफन ले रहा हूँ। कोर्स को क्लोज करेंगे, कॉमा। अब मुझसे पूछ रहा है वैल्यू ऑफ एरे, तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, अपने दोनों सेल को एक ही बारी में सेलेक्ट करूंगा क्योंकि यहाँ पर एरे बोल रहा है। ठीक है, आप देख भी सकते हैं ऊपर रिजल्ट जो है प्रीव्यू में नजर आ रहा है कि आपका जो रिजल्ट होगा वो कुछ ऐसा आएगा। आप सिंपली ब्रैकेट को क्लोज करें और एंटर कर देंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो रिकॉर्ड है वो सारा यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर सजेशन के लिए ऑटो फिल भी दे रहा है हमारे पास, हम यूज कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप जो है ज्वाइन फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं। आई होप कि शॉर्ट वीडियो जो है वो आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें क्योंकि आगे की जो वीडियोस होंगी वो बहुत ही खास होने वाली हैं। ऑलराइट, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय।